आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे नाम ऐसे धान तक नहीं होता नहीं स्टेडी ग्लोस पर आपका बहुत दुस्पागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टन स्टेडी इसकी बात होनी चाहिए पीपीटी वाइज मैं चलूँगा और आपको कुछ ऐसी चीज़े बताऊँगा जो आप चौक जाएंगे देखिए एक चीज़ समझें डिस्क्रिमिनेशन किसी भी तरीके का सही नहीं है चाहें वो किसी के भी साथ हो चाहें वो कोई भी हो वन सिस्टम जो था हमारा पहले ब्राह्मान कौन होते हैं जो ज्मानि होते हैं उसका कास्ट से कोई लिन ए देना नहीं है कास्ट से मौई यह नहीं है जो लड़ रहा है वो शत्री है अब ये बिल्कुल सही बात है कि जो सबसे चौते हैं उनके साथ गलत हुआ है ये बिल्कुल इसे कोई इंकार नहीं करेगा लेकिन हमको आज पे चलना है हमको आज ये देखना है कि हर एक इंसान को equal opportunity मिले लेकिन अगर equal opportunity के नाम पे कुछ भी किया जाए तो वो भी सही नहीं है हम सबको साथ में मिलके काम करना है अब यहाँ पे जो study छपी है उसमें कहीं न कहीं देखे right extreme right dangerous है और left extreme left dangerous है तो left जो radical left है वो यहाँ पे views दिखते हैं है ना तो ये HAF है बात करेंगे और चानक के ने खुद बोला था कि देखें कास्ट से कोई लेना देना यह नहीं चानक के अपने words में बोला है मैंने चानक के निती spiritual wisdom जब cover किया था तो मैंने बताया था कोई भी ब्राह्मन है कोई भी यहाँ पे trader हो सकता है तो यह course इसके class कल होगी तो कल मैं how to conquer the world यह आपको पढ़ाऊंगा 300 अरपे का ही course है 30 November तक हमने इस course offer को चलाया है तो जो Hindu American Foundation है HAF यह कौन सी यह American based foundation है जो भी Hindu America में रहते हैं यह उनके लिए काम करते हैं मतलब एक तरीके से उनका group है क्या होता है जैसे मैं बताता हूँ कि अब मान के चली है कि कोई एक दो देश है वहाँ पे हिंदुस्तानी चले गए तो अब हिंदुस्तानी उस देश में काम कर रहे है तो जाहिर सी बात है हमारी भी आवाज सुननी चाहिए हमार यह एक तो हमें ग्रूप बना सकते है कि हिंदु जागरण मंचा कोई भी ठीक है अगर मुस्लिम चले गए है तो उनका group हो सकता है जो उनकी बात को रखे आप समझ रहे हो जो सच्चाई बता अगर उनके उपर कोई भी problem हो तो यह group जो है वो आगे जाके उनको support कर सके तो ऐसे हर देश में communities के group होते हैं ठीक है भारत में भी है तो यह Hindu American Foundation अब इन्होंने क्या कहा है इन्होंने दो prominent newspaper दुनिया के आपको पता है कि देखिए अगर इन newspaper में खबरे छप गई तो पूरी दुनिया कवर करेगी है ना यह इतने बड़े newspapers हैं तो दो American एक तो New York Times जिस जो मुझे हिसाब से अगर आपको कुछ भी पढ़ना है तो आप New York Times आपने English अच्छी करने तो यह पढ़िए वो छोटे से आर्टिकल को बहुत comprehensively कवर करते हैं और दूसरा Bloomberg तो यह दो media outlets इनकी ओपर आरोप लगा है क्या रूप लगा है कि बेटा तुमने एक study नहीं चापी अब इस study में क्या था इस study में यह था कि caste based diversity देखे DEI diversity, equity और inclusion यह क्या है यह training programs है जैसे मैंने आप यह आपको बता कि हजारों सालों से अमेरिका में भी caste problems है हजारों सालों से यह problem चलती आ रही है तो यह group बना है जिसको DEI कहते है कि diversity, equity और inclusion हम training programs कराएंगे जो भ्रांतियां है जो इतने समय से चलती आ रही है उसको खतम करके हम यहाँ पे लोगों को train करेंगे ताकि वो क्या करें उनको अपने rights पता चले वो आगे भी लोगों को rights बता है अपने जैसों को जो परशान है तो ऐसे DEI programs जो है वो चलते रहते हैं तो आब यहाँ पे बता रहे हैं जो Hindu American Foundation उन्होंने बताया है कि इन दो पेपरों ने नहीं छापी study जिसमें यह साफ साफ दिख रहा है कि एक DEI का जो program चला उसमें क्या पढ़ाया गया कि किस तरीके से तुम नफरत के बीज बोगे किस के खिलाब हिंदूओं के खिलाब anti-Hindu program चलाए गए दोस्तों और अब मैं जो आपको बताऊंगा देखिए मैंने आपको बताए DEI programs के बारे में ठीक है? DEI programs को execute करने के लिए बहुत सारी organizations है ऐसी एक South Asian Dalit organization है जिसका नाम है Equality Labs अब यह जो Equality Labs है यह क्या करते है? ट्रेणिंग प्रोवाइड करती है जैसा कि मैंने बताए कि DEI program क्यों चलते हैं ताकि discrimination खतम हो Equality आए उसको कौन execute कराते है? Equality Labs I hope आप समझ गए होंगे उसके बाद Equality Labs का यह या जो भी organization उसका यह दाइत वो होता है कि जो भी उनके पास training करने आ रहे है कहीं पे गलत हो रहा है तो उसको कैसे counter किया जाए discrimination हो रहा है तो उसको कैसे counter किया जाए एक सही समाज कैसे बनाया जाए बट इन्हों ने तो उल्टा ही समाज बना दिया ऐसा इसे study में बता है India Today की ख़वर में बता रहा हूँ study जो है that was conducted by Network Contagion Research Institute in collaboration with Rutger University और इन्हों ने बता कि ऐसे anti-hindoo narrative चलाई हैं जो डराने वाले हैं अब आप बलेंगे sir ऐसा क्या बोल दिया ऐसा यह बोल यह तो मैं HF के बारे में आपको बताई चुका हूँ इन्हों ने यह बोल पहले बात तो HF ने यह tweet किया जो चिनमे क्रिशनदास के साथ हुआ है आपको पता है चिनमे क्रिशनदास के वकील को भी उनके उपर हमला हुआ शाद मार भी दिया गया है तो आप यह देखिए बताया गया है अरे यार अगे चल कि हिंधूस जो ब्राम्हंड्स है वाइरस है इस तरीके से यह जो आप देख रहे हो कि 35.4 परसेंड ब्राम्हंड्स यह ब्राम्हंड्स और परसाइट्स स्वानिफाइड है यह बताया जा रहा है कॉलिटी रैप जो है वो ट्रेनिंग दे रही हिंदू है यह आरोप है कि जो जीव है वर्ड यहूदी है तो यही एच एफ ने यह एक तो इन लोगों को जो इन्होंने स्टडी कंड़क की ठीक है जो डटकर उनिवस्टी के थे सब आप देखी सकते हैं इनको इनको बहुत जादा तारीफ की और उसके बाद यह बोला कि यार क्यों नहीं छापी आखरी वक्त पे यह जो आर्टिकल है ब्लूमबर्ग का यह जो यह जिस तरीके से काम कर रहे हैं 30% increase यह situation को सही करने की बजाए और खराब कर दे रही हैं ऐसे प्रोग्राम चला चला के आगे और आगे देखिए यह देखिए अब इसमें यह वैसे 24 पेस की PDF है पता है कि ब्राम्मन शुद नॉट बी पर्मिटेट तो विर सेक्रेट थेट on campus पहनते है ना 44.4% students should protest the admission officer 38.6% admission officer should be fired 32.9% जो सही चीज है उसमें आपको percentage कम मिलेगा जो गलत चीज में percentage आपको जाधा मिलेगा राइट कि admission of admissions officer should be suspended for a semester 31.5% ऐसे आप देख सकते कि admission officer should be required to apologize for cast prejudice 26.5% ठीक है तो ऐसे आप यह देख लीजेगा इसको screenshot लेजेगा यह study जो है मतलब जब यह सामने बात आई ठीक है तो फिर यहां पर इन्होंने कहा कि आप comprehensively cover करिए जो आपने अभी तक छुपाया है तो आप इसको comprehensively cover करिए आप छुपा क्यों रहे है जो है अब बहुत phobias की बात होती है है ना लेकिन यहां पे phobia को कौन देखेगा जो हिंदों के साथ हो रहा है यह anti Hindu hate इस तरीके के फैलाई जा रही है इसको कौन देखेगा और इसी वज़े से दोस्तों आप देखी सकते हो कि बह और hef ने तो यह तक बोला कि जो new york times है उन्होंने बोला था कि हम पब्लिक इसको publish करेंगे लेकिन एकदम से उन्होंने without anything without बस की नहीं नहीं abruption आगे बोला कि नहीं हम नहीं publish कर सकते हैं तो आरोप लगाया है कि यह और bloomberg ने भी किना यह नहीं करेंगे तो जो बाइलोजिस्ट हैं कॉलिन राइट उन्हों ने भी फिर कहा कि लताना यहां पे सबको कि और बाकी स्टेडी तो तुरन पब्लिश हो जाती है लेकिन यह इतनी क्रिटिकल स्टेडी क्यों publish नहीं हो लिए यह देखना पड़ेगा तो वही है देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि इन सब चीजों को खतम करके एक अच्छा समाज बनाना है और नफरत जो भी फैला रहा है चाहे कोई भी है आप ऐसा थोड़ी नहीं कि आप दलित के नाम पे नफरत फैलाओ भाई हम सबको यह समझना चाहिए कि बहुत सारे कास्ट ऐसे है जिनको अक्चुल में रिजर्वेशन का फाइदा नहीं मिल रहा है जिनको मिलना चाहिए और यह सुप्रीम कोट ने भी बोला था कि बहुत सारी कास्ट ऐसी है जो बहुत समय से रिजर्वेशन का फाइदा उठाए जा रही है तो सबसे जरूरी बात यह है कि हर किसी को समानता का अधिकार है लेकिन समानता के नाम पर नफरत, फैलाना सही नहीं है है नै? तो इस चीज़ को क्योंकि हम को एक बहुत अच्छी समाज का, एक अच्छे भारत का निरमाण करना है कर, ताकि उसमें हर से प्यारी प्यार हो, नफरत की जगा ना हो तो बस इसी से ही अपना लेचर इंट करना चाहूंगा थांक यू सो मच